दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है desh rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा में विधानसभा चुनाव अब पूरे अपने शबाब पर पहुंच गया है। नामांकन हो चुके हैं और आज स्क्रूटनी भी हो गई, यानी कि लगभग ये तय हो गया कि ये पार्टी से फला फला कैंडिडेट चुनाव मैदान में रहेंगे। अब तीन दिन तक विड्रॉ का टाइम रहेगा और इस टाइम के अंदर में जिन लोगों को चुनाव नहीं लड़ना होगा या जिन्होंने गलती से नामांकन कर दिया होगा वो अपना नामांकन पत्र वापस ले लेंगे। इस वीडियो में मैं आपके साथ एक विशेष मुद्दे को लेकर चर्चा में हूं। विशेष मुद्दा यह है कि राजनीतिक दलों के जो प्रत्याशी होते हैं या जो नेता होते हैं जिनको चुनाव लड़ना होता है, उनकी एक निश्चित पार्टी होती है और उसके बाद आती है कि पहली और दूसरी और तीसरी और चौथी और पांचवी कोई और पसंद। अगर हरियाणा के अंदर माने तो भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस, ये दोनों पार्टियां पहले दूसरे या दूसरे पहले नंबर की पार्टी हैं। कैंडिडेट्स जो भारतीय जनता पार्टी में उनकी इच्छा थी कि उनको बीजेपी से टिकट मिले, जो लोग कांग्रेस में थे उनको इच्छा थी कि उनको कांग्रेस से टिकट मिले। अगर दोनों में से किसी को नहीं मिल रही तो भाजपा वाले चाह रहे थे कांग्रेस ही दे दें, कांग्रेस वाले चाह रहे थे भाजपा ही दे दें। अगर किसी की इन दोनों ही जगह बात नहीं बनी तो फिर उनके लिए थर्ड ऑप्शन था, तीसरी चॉइस लोगों ने मानी इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन। हमने जो तमाम सर्वे किया उसके अंदर देखा तो कैंडिडेट्स की तीसरी पसंद थी इनेलो बसपा गठबंधन। कुछ लोगों की पसंद जननायक जनता पार्टी और आज़ाद समाज पार्टी का गठबंधन भी था, तो कुछ लोगों के लिए आम आदमी पार्टी भी उनकी एक चॉइस थी। अगर मैं आपसे बात कर रहा हूं इस वीडियो के अंदर पलवल विधानसभा की, पलवल विधानसभा चुनाव के लिए कांग्रेस की तरफ से करण सिंह दलाल का नाम लगभग कंफर्म था टिकट घोषित होने से पहले ही, और अगर मैं कहूं चुनाव घोषित होने से पहले ही, क्योंकि कांग्रेस के अंदर और कोई कैंडिडेट था ही नहीं, कोई नेता ही नहीं था। कांग्रेस की टिकट के लिए करण सिंह दलाल के अलावा दो लोगों ने और अपना आवेदन किया था, लेकिन उनका कोई पॉलिटिकल ऐसा इंटरफेयर नहीं बनता था कि जिससे उन पर विचार होता। बात अगर भारतीय जनता पार्टी की करें तो भारतीय जनता पार्टी के दीपक मंगला विधायक थे और दीपक मंगला के विधायक के सामने जो टिकट की इच्छा थी वो गौरव गौतम थे, राजीव कत्याल थे, उसके अंदर राजेंद्र बैंसला थे, उसमें Pawan Bhadana थे, संजय गुजर थे, सतबीर पटेल थे, ये तमाम नाम थे। हालांकि Pawan Bhadana अपने आप को इस दौड़ में रखे हुए थे कि उनको चुनाव लड़ना है, उनको जो पार्टी प्रेफरेंस देगी वहां से वो लड़ लेंगे।
भारतीय जनता पार्टी का टिकट मिल गया गौरव गौतम को और जो दो प्रमुख नाम थे राजीव कत्याल और Pawan Bhadana, जब टिकट गौरव गौतम को मिल गया तो राजीव कत्याल चुपचाप अपने घर बैठ गए, तो उनका चैप्टर क्लोज। उसके बाद नाम आता है Pawan Bhadana का। आठ तारीख को पलवल के अंदर गौरव गौतम जिनको टिकट मिला था भारतीय जनता पार्टी का, उन्होंने अपने चुनाव कार्यालय का उद्घाटन कर दिया। नौ तारीख को उन्होंने नामांकन किया और अभी उन्होंने दो दिन पहले अपनी चुनावी रैली निकाली ग्यारह तारीख को। अब अगर बात करूं करण सिंह दलाल की, तो करण सिंह दलाल ने नौ तारीख को नामांकन किया और नौ तारीख को ही अपना चुनाव कार्यालय खोल दिया। बाद में गौरव गौतम भारतीय जनता पार्टी के कैंडिडेट और इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी के गठबंधन की जो टिकट हुई, जिसको लेकर के तमाम प्रकार की चर्चाएं हैं, उसको लेकर आपके साथ मौजूद हूं। आठ तारीख को जब कार्यालय का उद्घाटन होता है गौरव गौतम की, तो उसके बाद शाम को Pawan Bhadana एक बैठक करते हैं। Pawan Bhadana टिकट चाहते थे पहले भारतीय जनता पार्टी का और नहीं बनी बात तो उनकी इंडियन नेशनल लोकदल और बीएसपी गठबंधन में बातचीत चल रही थी। आठ तारीख की शाम को Pawan Bhadana गुजर भवन में पंचायत करते हैं और उस पंचायत के अंदर एक बात निकल करके आती है कि Pawan Bhadana चुनाव लड़ेंगे। पंचायत के अंदर 300, 400, 500 जो लोग मौजूद थे, यूथ थे और बाकी जो लोग थे, उन्होंने Pawan Bhadana को अपना कैंडिडेट बना दिया और Pawan Bhadana इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी के गठबंधन की टिकट की भागदौड़ में लग जाते हैं। इंडियन नेशनल लोकदल के बड़े नेता हैं अभय सिंह चौटाला और फरीदाबाद के अंदर अभय सिंह चौटाला के सारथी कह लें, इंडियन नेशनल लोकदल के कार्यकर्ता कह लें, इंडियन नेशनल लोकदल के अंदर एक अपनी पकड़ रखने वाला कह दें, वो नाम है प्रताप सिंह, सेवानिवृत्त एचसीएस अधिकारी। Pawan Bhadana प्रताप सिंह के माध्यम से अभय सिंह चौटाला के टच में थे। प्रताप सिंह ने बकौल Pawan Bhadana जो बताते हैं कि प्रताप सिंह ने उनको कहा कि उनका टिकट फाइनल हो रहा है, उनको चुनाव लड़ना है। बहुजन समाज पार्टी का ये सिंबल था क्योंकि इनेलो और बसपा का गठबंधन था और ये बात चल रही थी कि दोनों एक दूसरे के साथ कैंडिडेट चेंज भी कर सकते हैं। Pawan Bhadana बताते हैं कि उनकी अभय सिंह चौटाला से बात भी हुई, लेकिन ये कहा गया कि अभी आपके लिए बात चल रही है। दस तारीख को अचानक से सब कुछ चेंज होता है। दस तारीख को अभिषेक देशवाल नाम का एक नया नाम सामने आ जाता है। मैं आपको बता दूं, अभिषेक देशवाल कोई पेशेवर राजनीतिक नहीं है, जो उनका पॉलिटिक्स के अंदर उनका कोई पेशा नहीं है, यानी कि उनका राजनीति से कोई बड़ा लंबा चौड़ा सरोकार नहीं है। एक कलाकार जरूर हैं, संभारे फाउंडेशन चलाते हैं, पलवल के अंदर राहगिरी के सरकारी कार्यक्रम हो या इस प्रकार के जो भी आयोजन होते थे उसके अंदर वो मिमिक्री कलाकार, एंकरिंग इस टाइप का काम करते थे। इसके साथ साथ अभिषेक देशवाल गौरव गौतम के बहुत नज़दीकी सिपाही रहे हैं।
मैं आपको आठ तारीख का एक वीडियो शेयर करता हूं जिस दिन गौरव गौतम के कार्यालय का उद्घाटन हो रहा था, तो उस दिन अभिषेक देशवाल क्या बोल रहे थे, आप इसे सुनें।
हमारे साथ मौजूद है अभिषेक संभारे, संभारे फाउंडेशन के अध्यक्ष हैं। अभिषेक जी, क्या माहौल है?
माहौल एकदम बढ़िया है जी, युवा सारा साथ दे रहे हैं। ग्रामीण क्षेत्र से उम्मीद से ज्यादा साथ मिल रहा है। जो लोग जबरदस्ती ज्वाइन करवाए जा रहे हैं वो भी छोड़ छोड़ के कांग्रेस आ रही है। इससे बढ़िया माहौल पलवल में आज तक बना नहीं है।
अच्छा, अच्छा, आज इंद्र देवता भी प्रसन्न है, आज बारिश भी काफी हो रही है।
है? ये आशीर्वाद है जी, इंद्रदेव का आशीर्वाद है। चलो मैं गर्मी नहीं होने दूंगा, गर्मी में ज्यादा दिक्कत हो जाती है।
तो अभिषेक जी, यूथ का क्या सीन है?
है जी,
यूथ का क्या सीन है?
यूथ एक तरफा गौरव भाई के साथ है जी।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये हमारे बीच में अभिषेक।
तो ये अभिषेक देशवाल के विचार हैं जो गौरव जी के लिए थे। अभिषेक देशवाल टिकट एकदम से उनका 10 तारीख को Facebook पर उनका चेंज होता है और कहते हैं कि बीजेपी से के से कुछ दिन के लिए दूर जा रहा हूं। आप उनके भाव समझें, कह रहे हैं भारतीय जनता पार्टी से कुछ दिन के लिए दूर जा रहा हूं और एकदम से उनका टेस्ट चेंज होता है। हालांकि आज भी उनकी जो Facebook पे जो उनकी आईडी है वहां पर आज भी लिखा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के सांस्कृतिक और जो कला मंच के जो प्रकोष्ठ है उसके पदाधिकारी हैं। उनके जो डीपी लगी हुई है, प्रोफाइल पिक्चर है, उस पर भगवा कलर आज भी कायम है, लेकिन अंदर उनकी पोस्ट आती है कि भारतीय जनता पार्टी से कुछ दिन के लिए अलग हो रहा हूं और अलग होकर के एकदम से आता है कि उनको बसपा की टिकट मिल जाती है। बात यहीं से शुरू होती है दोस्तों सारी। राजनीतिक दलों के प्रत्याशी जो हों, कहा जाता है कि उनकी विचारधारा उनके साथ मेल खाने वाली हो। हालांकि जिनको चुनाव लड़ना है, जो पेशेवर राजनीतिज्ञ हैं, उनके ऊपर यह बात लागू नहीं होती क्योंकि उनको चुनाव लड़ना होता है। लेकिन यदि किसी का कोई कैडर हो तो फिर बात यह आ जाती है कि विचारधारा मेल खा रही हो। मैंने आपको जिक्र किया था नामों का जो बीजेपी से कैंडिडेट होना चाहते थे। मैंने उसके अंदर आपसे जिक्र किया Pawan Bhadana का, तो वापस एक बार Pawan Bhadana पर आता हूं। अगर Pawan Bhadana की बात आती है तो इंडियन नेशनल लोकदल और बहुजन समाज पार्टी का जो गठबंधन है, इस गठबंधन को माना जाता है कि इंडियन नेशनल लोकदल का जो कोर वोटर है वो जाट समाज का मतदाता है और बहुजन समाज पार्टी का कोर वोटर दलित मतदाता है। और इसके साथ तीसरा मतदाता है गुजर मतदाता, जो Pawan Bhadana का जो कोर वोटर है, यानी कि जिसको Pawan Bhadana जिस समाज से आते हैं। बहुजन समाज पार्टी से Pawan Bhadana के ताऊ सुभाष चौधरी चुनाव लड़ते रहे हैं और इंडियन नेशनल लोकदल से सुभाष चौधरी विधायक बन गए थे। इसलिए Pawan Bhadana को लगता था कि अगर इनेलो और बसपा से बात बन जाए, तीन बार Pawan Bhadana पार्षद रहे हैं, इसलिए मैं उनको मान सकता हूं कि बाई प्रोफेशन वो पॉलिटिशियन है, जिन्होंने तीन बार नगर परिषद का चुनाव लड़ा, तीन बार से लगातार जो पार्षद हैं, जो लगातार लोगों के टच में रहते हैं, तो मान सकते हैं कि वो बाई प्रोफेशन पॉलिटिशियन हैं। बाई प्रोफेशन पॉलिटिशियन होते हुए वो टिकट मांग रहे थे।
और लोगों को उम्मीद थी, क्योंकि राजनीति के अंदर हमेशा रास्ते खुले रहते हैं। गौरव गौतम और करण सिंह दलाल दो प्रमुख कैंडिडेट हो चुके हैं और जिनको कहीं बीच का रास्ता ढूंढना था, जो ऐसे मतदाता थे जिनका मन करण सिंह दलाल के लिए भी कम हो और गौरव गौतम के लिए भी कम हो, तो वो एक विकल्प बन सकते थे Pawan Bhadana. और इसी सोच के साथ Pawan Bhadana भड़ाना चुनाव की तैयारी कर रहे थे। लेकिन ऐसा हुआ एंड टाइम पर, मैं आपको बता दूं कि Pawan Bhadana को सोशल मीडिया पर पोस्ट भी डालनी पड़ी कि मेरी तैयारी है, अभी तक मुझे टिकट मिला नहीं है, कुछ ऐसा चला। और उसके बाद में राजनीतिक गलियारों में एक चर्चा है कि लोकल लेवल पर एक षड्यंत्र हुआ और षड्यंत्र के शिकार हो गए Pawan Bhadana, जो उभरते हुए राजनीतिज्ञ हो सकते थे पलवल के। Pawan Bhadana ने खुद भी अपने सोशल मीडिया Facebook पर एक पोस्ट शेयर किया, आप इसे देखिए एक बार।
जैसा कि आप सभी जानते हैं कि चुनावी समय चल रहा है और हमारी भी इस चुनाव में मजबूत उम्मीदवारी थी और इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी की तरफ से हमें टिकट का आश्वासन भी था, लेकिन कुछ लोकल नेताओं द्वारा जैसा कि सुनने में आया कि इस टिकट की सौदेबाजी करवाई गई है और सौदा करके इस टिकट को किसी और व्यक्ति को दिलवाया गया है। मुझे जो पता चला है कि ये टिकट किसी सौदे के तहत किसी और को दिलवाई गई है। सम, समय पर उन व्यक्तियों को भी जवाब दिया जाएगा जिन्होंने इस काम को कराने का काम किया है। और हम पे जिस तरीके से हम छोटी मोटी सेवा हम पे आज तक बनी है, उस सेवा को हम निरंतर जारी रखेंगे। और विशेष बात जो मैं बताना चाहता हूं आप सभी को कि आज तक जो आज की डेट है, हम किसी भी कैंडिडेट और प्रत्याशी के साथ नहीं है। जो क्षेत्र में कुछ लोग हवा उड़ा रहे हैं, बातें उड़ा रहे हैं कि Pawan Bhadana ने किसी का समर्थन कर दिया है, हमारा किसी भी कैंडिडेट को आज तक की डेट में किसी को समर्थन नहीं है। जिसको भी हम समर्थन करेंगे, मजबूती के साथ समर्थन करेंगे, अपने युवा साथियों से सलाह मशवरा करके, अपने बुजुर्गों से सलाह मशवरा करके, जिसके लिए हमारे युवा और बुजुर्ग साथी कहेंगे हम उसका साथ देने का काम करेंगे। आपका जो प्यार और आशीर्वाद मेरे ऊपर आज तक रहा है, मैं आपका आभारी हूं। मेरे से जैसी भी सेवा भविष्य में जो बनेगी, मैं भविष्य में भी इसी तरीके से आपकी सेवा करता रहूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
तो इसमें Pawan Bhadana कह रहे हैं कि भाई कुछ लोगों ने नीचे षड्यंत्र किया और षड्यंत्र के तहत ऐसा हुआ।
अभी षड्यंत्र किसने किया? षड्यंत्र कौन कर सकता था? षड्यंत्र क्यों किया गया? राजनीति के अंदर हमेशा दूर की सोच के साथ चला जाता है। राजनीति के अंदर हमेशा सोचा जाता है कि अगर ये होगा तो वो होगा, वो होगा तो ये होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जब चुनाव परिणाम आते हैं तो कई बार जब सोचा जाता है कि ये करेंगे तो वो होगा और वो करेंगे तो वो नहीं होगा। पलवल विधानसभा के अंदर एक बार पहले भी ऐसा हो चुका है। बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट को एकदम से चुनाव मैदान से दूर कर दिया गया था और बात चली थी कि जिन नेता पर बात चली थी कि उन्होंने दूर किया था वो चुनाव मैदान में शिकस्त खा गए थे। अब बात आ जाती है अभिषेक देशवाल की। क्या आखिर अभिषेक देशवाल का एकदम से राजनीतिक प्यार कैसे जागा? जिन्होंने कभी कोई चुनाव नहीं लड़ा, लगता है कि उनके परिवार में कोई चुनाव नहीं लड़ा गया होगा, तो एकदम से उनको कैसा लगा कि उनको विधायक का चुनाव लड़ना चाहिए सीधा, कोई सरपंच, पंच या ब्लॉक समिति का चुनाव नहीं, सीधा विधायक का चुनाव। एकदम से उनको बहुजन समाज पार्टी का टिकट मिल जाता है, उनका मन परिवर्तित होता है और एकदम टिकट उनके हाथ में होता है, चुनाव मैदान में आ जाते हैं। अब राजनीतिक गलियारों में एक और चर्चा है कि अगर Pawan Bhadana का नाम पीछे किया जाता है तो क्या फिर उससे किसी को कोई डर, संशय, शक था कि अगर Pawan Bhadana आएंगे तो ये हो सकता है, और अगर अभिषेक बाबू का नाम आगे आता है तो फिर उसके पीछे क्या सोच थी कि क्या ये जाट और दलित मतदाताओं का जिनका लगता है कि ये दूर हो सकते हैं उनको पास लाया जाए। और उसके बाद प्रमुख बात एक और दोस्तों आ जाती है। उसके बाद प्रमुख बात ये आ जाती है कि आखिर ये कौन सी इस प्रकार की जो प्लानिंग चलती हैं और वो कहाँ चला करती हैं, कहाँ चल करके वो प्लानिंग पूरी होती हैं। अब लोगों के बीच एक चर्चा और है कि क्या अभिषेक देशवाल चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि अभी नॉमिनेशन विड्रॉ में टाइम रहेगा। आज कल से नॉमिनेशन विड्रॉ का काम शुरू होगा। 14, 15, 16 तीन दिन लोग अपने नामांकन वापस ले सकते हैं। ये तीन दिन नामांकन वापसी के लिए मिलेंगे और 16 तारीख की शाम को लोगों को सिंबल मिलेंगे। क्योंकि जब से उनको टिकट मिला है नामांकन भरने के बाद में ऐसी कोई एक्टिविटी कहीं दिखाई नहीं दी जिससे लगे कि अभिषेक देशवाल चुनाव मैदान में है। तो क्या कुछ ऐसा भी हो सकता है कि उनको नामांकन वापसी हो जाए या फिर बीच चुनाव में उनको कहीं साइड कर दिया जाए? ऐसा होगा तो फिर किस लिए होगा? ये बहुत सारे सवाल हैं जो राजनीतिक गलियारों में चर्चाओं में है और जो राजनीति में जानकारी रखते हैं, राजनीति में रुचि रखते हैं, उनके लिए एक शोध का विषय है, उनके लिए मंथन का विषय है। और मंथन का विषय ये है कि क्या राजनीति के अंदर इस प्रकार के कोई जुगाड़ हुआ करते हैं, सेटलमेंट हुआ करती हैं। हालांकि आपको ध्यान हो तो मैंने आपके साथ एक वीडियो शेयर किया था बीजेपी और इंडियन नेशनल लोकदल को लेकर के मैंने आपसे वीडियो शेयर किया था कि एलनाबाद के अंदर मीनू बेनीवाल को टिकट ना मिलना भारतीय जनता पार्टी का, क्या उसके पीछे कोई प्लानिंग थी? और आज मैं आपसे यही बता रहा हूं कि क्या बहुजन समाज पार्टी और इंडियन नेशनल लोकदल गठबंधन का एक ऐसा कैंडिडेट लेकर के सामने आना जिनका बाय प्रोफेशन कोई पॉलिटिक्स में कोई इंटरेस्ट ना हो, और इसके साथ साथ एक ऐसे युवा जिनको कि पॉलिटिकल इंटरेस्ट भी हो, जिनकी टिकट की चाह भी हो, जो राजनीति करना चाह भी रहे हों, एकाएक उनको दूर कर दिया जाना, क्या हो सकता है? आपको क्या लगता है? क्या राजनीति के अंदर इस प्रकार के ये प्रयोग किए कहा जाएगा इनको, या फिर षड्यंत्र? राजनीति के अंदर अगर ये प्रयोग हैं तो क्या होने चाहिए, और अगर ये षड्यंत्र हैं तो क्या होने चाहिए? जो लोग पलवल और आसपास के इलाके के हैं, हमारे इस वीडियो पर कमेंट जरूर करें। इस प्रकार के वीडियोस अपडेट्स के लिए लगातार हमारे साथ जुड़े रहें, देखते रहें desh rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें desh rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।